नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हम हमारे YouTube channel Exams Hive में। और उम्मीद है आपने जो हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की जो एचपीएस की पोस्ट निकली है वो आपने भर दी होंगी। ये नोटिफिकेशन उन्नीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को निकली थी और इसकी क्लोजिंग डेट है आपकी पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस और फ़ीस की क्लोजिंग डेट भी पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस है। और इसकी बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे हिमाचल की जो गवर्नमेंट साइट है वहाँ पे जा सकते हैं, या फिर अपने जो फॉर्म है अभी फिल नहीं किए हैं तो आप अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के वहाँ पे पोस्ट को फिल कर सकते हैं। अगर अभी आप न्यू हैं इस एग्ज़ाम के लिए तो वहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक करके आप अपने आप को रजिस्टर करके इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और रही इस एच एस की पोस्ट, एच पी एस की पोस्ट की बात, तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ पोस्ट यहाँ पे डिफाइन है। तो आप देख सकते हैं कि जो एच एस की पोस्ट है उसमें आठ पोस्टें निकाली गई हैं, चार अनरिजर्व्ड हैं और एक अनरिजर्व्ड हेयरिंग इम्पेयर्ड के लिए है और एक आपकी एक्स सर्विसमैन अनरिजर्व्ड पोस्ट है। बाकी एक पोस्ट आपकी शेड्यूल कास्ट की और एक ओबीसी की है। आठ पोस्टें हैं यहाँ पे टोटल। अगर food civil supplies and consumer affair की बात करें, इसमें पोस्ट है आपकी डिस्ट्रिक्ट कंट्रोलर की, एक ही पोस्ट है और वो अनरिजर्व्ड है। अगली आपकी पोस्ट है होम डिपार्टमेंट, इसमें आपका H P S H P P S Himachal Pradesh police services, चार पोस्टें इसमें निकाली गई हैं, चार अनरिजर्व्ड हैं, एक पोस्ट जो है अनरिजर्व्ड एक्स सर्विसमैन की है और एक आपकी शेड्यूल्ड ट्राइब की पोस्ट है। अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे तहसीलदार जी की पोस्ट है, एक पोस्ट और वो भी अनरिजर्व्ड। कोऑपरेशन डिपार्टमेंट में असिस्टेंट रजिस्ट्रार की दो पोस्टें हैं और दोनों अनरिजर्व्ड हैं। थोड़ा सा एलिजिबिलिटी कंडीशन देख ली जाए तो एलिजिबिलिटी कंडीशन है कि जो सिटीज़न है, जो एस्पिरेंट है वो सिटीज़न होना चाहिए इंडिया का। मिनिमम क्वालिफिकेशन आप सिंपली इसमें रख सकते हैं कि ग्रेजुएशन चाहिए आपको अप्लाई करने के लिए एग्ज़ाम को। और अगर हम थोड़ा फ़ीस स्ट्रक्चर की बात कर लें तो जनरल कैटेगरी की फ़ीस रहेगी फोर हंड्रेड रुपीज़ और जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उनके लिए फोर हंड्रेड है। S C S T O B C E W S section के जो भी या आएंगे इसमें वो हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस है। और एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट के जो नॉर्मल टेन्योर कंप्लीट करके आए हैं या विजुअली ब्लाइंड इम्पेयर्ड हैं या फिर फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनकी कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी। वैसे तो आप एच एस की तैयारी काफ़ी टाइम से कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे नए एस्पिरेंट्स हैं उनको थोड़ा बता दें कि हिमाचल प्रदेश का जो एच एस का एग्ज़ाम है वो प्री जो है वो दो पार्ट्स में आएगा। प्री पेपर जो है एक एप्टीट्यूड आएगा। एप्टीट्यूड में आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहिए होते हैं थर्टी थ्री परसेंट या पैंतीस नंबर आप बोल सकते हैं। और मेन आपकी जो मेरिट बनती है वो आपके जनरल स्टडीज़ के पेपर की बनेगी। इसमें भी आपका जो है मेन फोकस जो है आपको करंट अफेयर पे रखना है। करंट अफेयर के लगभग तीस से पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे और दूसरा आपका हिमाचल लगभग पच्चीस से सत्ताईस क्वेश्चन हिमाचल के रहते हैं। और बाकी आपकी बात की जाए तो इसके बाद वेटेज रहती है पॉलिटी की। पॉलिटी के लगभग दस की क्वेश्चन आप रख लीजिए और उसके बाद आपका थोड़ा इकोलॉजी या बायोडाइवर्सिटी, क्लाइमेट चेंज, ये आजकल काफ़ी न्यूज़ में है, तो इसके भी पाँच से सात क्वेश्चन रख लीजिए। साथ ही साथ आपका जो वर्ल्ड ज्योग्राफी या इंडियन ज्योग्राफी है, इसकी वेटेज थोड़ी कम हो गई है, तीन की क्वेश्चन इसके रखिए। और जो आपकी इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स भी आपकी तीन से सात क्वेश्चन के बीच इसमें पूछी जाती है। <clears throat> लेकिन मेन आपको फोकस रखना है आपके हिमाचल पार्ट पे और करंट अफेयर पॉलिटी पे। और मेन आपका एप्टीट्यूड जो है वो पासिंग होना चाहिए। अगर ये आपका क्लियर नहीं है तो फिर इसमें मेरिट लेके कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। तो आप हमारे वीडियोस को लगातार देखते रहें, हम बाकी इसके क्वेश्चंस भी लेके आएंगे। करंट अफेयर के टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं कुछ ही दिनों में, और बाकी भी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनकी एक सीरीज़ चलाई जाएगी थोड़े दिनों में। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। ये हमारे लिए एक मोटिवेशन होता है और ताकि हम और ज़्यादा वीडियोस को बनाएं, आपके बीच पहुंचाएं एक अच्छे माध्यम से। तो आप हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.